Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। खरगोश अपने देश को बचाने की मुहिम में लगा है। देश पर एक रहस्यमयी हमला हुआ है और ये खबर राजा तक पहुंचानी है। राजा को ढूँढने निकल पड़े खरगोश के लिए क्या ये यात्रा रोमांचक रही होगी? इतना क्यों सोच रहे हो? सुनते हैं कहानी में हमला हुआ है। कहानी लिखी है Kavita Singh, चित्रांकन Suvidha Mistry, कहानी का प्रकाशन Room to Read, कहानी का वाचन Asawari Doshi. ओह बाप रे, बच गया। लगता है किसी ने हमला किया है। ये बात राजा को जरूर बतानी चाहिए। ये भाला, ये बाण कहाँ से आ रहे हैं? खरगोश की मुलाकात होती है एक मुर्गे से। खरगोश पूछ रहा है, क्या आप राजा हो? मुर्गा कहता है, नहीं नहीं, मैं राजा नहीं हूं। खरगोश पूछता है, किसी ने हमला किया है, मैं ये बात राजा को बताने जा रहा हूं। मुर्गे ने कहा, चलो मैं भी चलता हूं। फिर खरगोश को एक लंबा सा पक्षी मिला, वो था emu. खरगोश ने उसे पूछा, क्या आप राजा हो? emu ने कहा, नहीं, मैं राजा नहीं हूं। खरगोश कहता है, किसी ने हमला किया है, मैं ये बात राजा को बताने जा रहा हूं। emu ने कहा, चलो मैं भी चलता हूँ। अभी खरगोश को मिल जाता है पानी में पड़ा हुआ एक हिप्पोपोटेमस। तो खरगोश जी उसे पूछते हैं, ओहो, क्या आप राजा हो? hippo कहता है, नहीं, मैं राजा नहीं हूं। खरगोश कहता है, किसी ने हमला किया है, मैं ये बात राजा को बताने जा रहा हूं। hippo ने कहा, चलो मैं भी साथ चलता हूं। अभी ये सब मंडली, मुर्गा, emu, hippo, खरगोश, सब साथ मिलकर राजा से ये बात करने जाते हैं। खरगोश को रास्ते में मिल जाता है gorilla. खरगोश पूछ रहा है, क्या आप राजा हो? gorilla ने कहा, नहीं, मैं राजा नहीं हूँ, राजा तो अंदर है।
खरगोश कह रहा है, अ अ अरे इसका मतलब ये हमला नहीं था। तब राजा जी ने कहा, अरे नहीं, कुछ तीर निशाने से चूक गए थे। वादा है आगे ऐसा नहीं होगा, मुझे माफ कर दो। हाँ, तो इसका मतलब वो जो तीर खरगोश को लगे थे वो तो राजा जी निशाने की प्रैक्टिस कर रहे थे, इसीलिए वो तीर गलती से खरगोश के पास आ गए। थी ना मजेदार कहानी? तो और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।